Guys कल से आप नोट कर रहे होंगे मेरी वीडियो थोड़ा सा लेट आ रही है। किसी इवेंट की अपडेट देनी हो तो भी वीडियो लेट आ रही है, या इवेंट को कंप्लीट करना हो तो वो वीडियो भी लेट आपको देखने को मिल रही है। तो इसका क्या रीज़न है आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। इसके अलावा ये जो शॉर्ट टाइम वीकेंड वाला इवेंट है ना, आप इसको दस पंद्रह मिनट के अंदर ही कंप्लीट कर सकते हैं। तो फुल डिटेल्स के साथ मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। सबसे पहले गाइस बात कर लेते हैं इवेंट के बारे में। तो आपने लेटेस्ट जो बीटा वर्जन है फिफ्टीन पॉइंट ज़ीरो वाला, वो बीटा वर्जन इंस्टॉल कर लेना है और इस इवेंट को आप चुटकियों में कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पर आप टाइम देख लें तो सोलह घंटे सत्ताईस मिनट रहते हैं इस इवेंट को एंड होने में। आप लोगों ने बस आखिरी वाले सत्ताईस मिनट को याद रखना है। अभी आपने दो मोबाइल्स ले लेने हैं, या तो फिर अगर आपके मोबाइल के अंदर स्प्लिट स्क्रीन या मिनी स्क्रीन का ऑप्शन है तो दोनों के अंदर आपने अलग अलग आईडीज़ लॉगिन करनी है। उसके बाद सेम मोड के अंदर सेम टेबल पर जो है ना आपने मैच कनेक्ट करना है। तो जैसा कि मैंने कहा अभी आप बीटा वर्जन यूज़ करेंगे तो आपका मैच पहली बार में ही कनेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादा प्लेयर्स ऑनलाइन नहीं है। तो यहाँ पर से आप दूसरी आईडी से मैच लीव भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप पूरा मैच खेलें।
A few moments later.
तो गाइज़ यहाँ पर ये लास्ट मैच था और ऊपर आप लोग देख सकते हैं कि जो शो टाइम वीकेंड वाला इवेंट है वो हमारे पास कंप्लीट हो चुका है। अभी चलकर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि मुझे कितने मिनट लगे इस इवेंट को कंप्लीट करने में। मैंने सेम ट्रिक यूज़ की जो कि मैंने आप लोगों को बताया था। तो यहाँ पर अगर शो टाइम वीकेंड वाले इवेंट के अंदर मैं जाता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पास पूरा इवेंट जो है वो कंप्लीट हो चुका है और सोलह घंटे पाँच मिनट रहते हैं, यानी कि मुझे तकरीबन बाईस मिनट, आप ऐसे एस्टिमेट लगा लें कि मुझे बीस मिनट लगे इस इवेंट को कंप्लीट करने में। लेकिन गाइज़ मुझे ये इससे भी कम टाइम लग सकता था, क्योंकि बीच बीच में मैंने रिकॉर्डिंग्स वगैरह की तो मुझे टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लग गया और मैंने सारे मैचेस प्ले किए हैं। अगर आप लीव करेंगे तो भाई आपको दस मिनट भी नहीं लगेंगे। तो गाइज़ इस तरीके से आप बहुत ईजिली इस इवेंट को कंप्लीट कर सकते हैं। और मैं इन बॉक्सेस को ओपन नहीं करूंगा क्योंकि फ़िलहाल टाइम वेस्ट हो रहा है हमारा, तो जल्दी से मैं इन पक्स को कलेक्ट कर लेता हूं और इन पक्स से एक गेम प्ले भी करेंगे। और अभी मैं आप लोगों को बता दूं कि भाई मैं दो दिन से टाइम पर वीडियोज़ अपलोड क्यों नहीं कर पा रहा था। गाइज़ असल में रीज़न ये था, मैंने एक वीडियो के अंदर आप लोगों को बताया था कि ऑफिशियल carrom pool की जो गेम वाली ऐप है ना वो मेरे मोबाइल के अंदर नहीं चल रही थी, पता नहीं किसी रीज़न से। तो जो मैं वीडियोस बना रहा था तो वो मैं जो है वो किसी और ऐप के अंदर से जाकर वीडियो स्क्रीन रिकॉर्डिंग्स वगैरह कर रहा था, तो carrom pool नहीं चल रहा था। तो मैंने अपने फ़ोन को पूरा रीसेट किया, लेकिन उससे पहले जितना भी डाटा था मेरे मोबाइल के अंदर यूट्यूब से रिलेटेड, carrom pool से रिलेटेड या वीडियोस के बारे में, वो सब मैंने ट्रांसफ़र किया और उसके बाद फ़ोन को रीसेट करने के बाद दोबारा उनको फ़ोन के अंदर ट्रांसफ़र किया। तो ये रीज़न्स हैं भाई जिसकी वजह से दो दिन से वीडियोस टाइम पर नहीं आ रही थी। लेकिन अभी गाइज़ आपको वीडियोस बिल्कुल टाइम पर देखने को मिलेगी, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर सेट कर देना। तो गाइज़ यहाँ पर जो है ना शॉट थोड़ा सा ज़्यादा पावर से लग गई थी। बाकी गाइज़ मैंने नोट किया है ये जो पक्स हैं ना भाई, ये बहुत ही मतलब फ्लेक्सिबल लग रहे थे बोर्ड के ऊपर, बहुत ही मतलब एक अजीब तरीके से चल रहे थे, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बहुत ही फ्लेक्सिबल तरीके से बोर्ड के ऊपर मूव हो रहे थे। क्या आप लोगों ने भी इसके बारे में नोट किया है? अगर आपको भी ऐसा लगा है तो भाई कमेंट्स में ज़रूर बताना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।